Hi friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज आपसे बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग plant के बारे में बात करेंगे, उसकी care टिप्स बताएंगे और इसके फ्लावर्स एक बार खिलते हैं, दो ढाई महीने इसके फ्लावर यूं ही बने रहते हैं। तो ये परमानेंट plant है, विंटर फ्लावरिंग plant तो है लेकिन ये परमानेंट plant है। देखिए इसका फोलिएज कितना सुंदर है। तो सबसे पहले इसका आप नाम जान लीजिए। इसका नाम है यूफोरबिया diamondforst, snowflakes के नाम से भी इसे जानते हैं और क्रिसमस स्नो वाइट ट्री के नाम से भी इसे जाना जाता है। बहुत सारे वैसे इसके नाम हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग इसे White poinsettia ही बोलते हैं, यही नाम इसका रखा है। लेकिन ये White poinsettia नहीं है, नर्सरी वाले इसे सब जगह White poinsettia बोलते हैं, तो उसी तरह से इसका नाम White poinsettia पड़ा है। जो भी नाम पड़ा है, जो भी इसका नाम है, हर जगह इसका नाम अलग-अलग लेते हैं। तो बहुत ही खूबसूरत तो दिखता ही है, लेकिन बहुत ही कम care में चलने वाला ये plant है। तो आज इसकी पूरी जानकारी तो आपको देंगे ही, आपको नाम बता दिए हैं। वैसे ये plant हर जगह उपलब्ध नर्सरी में नहीं होता है, बहुत कम ये plant मिलता है। अगर आपके गार्डन में नहीं होगा, आपने ऐड नहीं किया होगा तो इसे ज़रूर ऐड करें। बहुत ही सुंदर ये लगता है। जैसे ही विंटर आता है, दिसंबर आता है, तो इसके फ्लावर खिलना शुरू होते हैं। दो ढाई महीने तक ये हमारे गार्डन की शोभा बढ़ाता है। बाकी के दिनों में इसकी जो पत्तियां होती है, छोटी-छोटी ग्रीन पत्तियां, अ, भरी होती है, इसमें ग्रीन लगता है पहले तो इसका ये पूरा plant जो अभी वाइट दिख रहा है, दिसंबर से ये पूरा वाइट हो जाता है। मार्च तक ये ऐसे ही बना रहता है, डिपेंड करता है आपने इसे कहाँ रखा है। तो सबसे पहले आपको इसके लोकेशन की जानकारी देते हैं, इसे कहाँ रखना है। देखिए बहुत ही कम सनलाइट में ये चलने वाला plant है, इसे ज़्यादातर सनलाइट नहीं चाहिए। मॉर्निंग की या छनी हुई एक आध डेढ़ घंटे की या दो घंटे की मॉर्निंग की सनलाइट मिले तो आराम से ये बहुत अच्छे से चलता है। बहुत ज़्यादा ये सनलाइट बर्दाश्त नहीं करता है, मुरझा जाता है। तो कोशिश करिए बालकनी में या ऐसी जगह रखिए हल्की सी छन छन के सनलाइट इसे मिलती है तो ये बहुत खुश रहता है।
ज़्यादा सनलाइट से बचाइए, फिर से कह रहे हैं। ये पूरा फाइट हो जाता है, गार्डन की खूबसूरती तो बढ़ाता ही है फ्रेंड्स, लेकिन ये इसके फ्लावर खिलने पे धीमी धीमी सी खुशबू भी आती है हमारे गार्डन में। इसके पास बैठे, इसके पास रहे तो अच्छे से खुशबू आती है, बहुत अच्छा लगता है। देखिए एक डंडी थी जब ये हमने plant लाया था, आज देखिए कितने सारे इसकी ब्रांचेस बढ़ गई है। तो जब भी इसका सीज़न ख़त्म हो, फ्लावर चले जाए तो ब्रांचेस बढ़ने पे कटाई छटाई करते रहेंगे तो बहुत सारी ब्रांचेस बढ़ेंगी। देखिए नीचे जो एक स्टेम दिख रही है, इतनी एक स्टेम थी, उसके बाद देखिए हमने कटिंग कर कर के कितने सारे ब्रांचेस इसके बढ़ा लिए हैं। छोटा सा पॉट लिया है दस इंच का, तो इसकी स्टेम बहुत मजबूत हो गई है। देखिए हेल्दी plant है, दो ढाई साल में अच्छे से ये बड़ा हो गया है और इसकी ब्रांचेस भी बढ़ गई है। जब इसके फ्लावर्स ख़त्म हो जाएं और इसके ब्रांचेस उसके बाद बढ़ने लगे तो आप सितंबर अक्टूबर तक इसकी कटाई छटाई कर सकते हो। उसके बाद आप मत करिए, क्योंकि ये नवंबर दिसंबर से इसका फ्लावरिंग का टाइम होता है। तो जितने आप कटाई छटाई करेंगे तो plant घना होगा, ज़्यादा ब्रांचेस बढ़ेंगे और ज़्यादा ब्रांचेस बढ़ेंगे, ज़्यादा ब्रांचेस बढ़ेंगे तो फ्लावर भी अच्छे आएंगे और पूरा ऐसा घना plant गुलदस्ते जैसा लगेगा। देखिए जैसा हमारा दिख रहा है। तो हमेशा कटाई छटाई plant की जब इस पे फ्लावरिंग नहीं होती है ऐसे टाइम पे आप करते जाइए। नेक्स्ट है पानी। देखिए इसे पानी बहुत पसंद है, बहुत मतलब और वाटरिंग नहीं, लेकिन मिट्टी में हमेशा नमी होनी चाहिए। समर में आप इसे दो टाइम पानी दे सकते हो, विंटर में एक टाइम पानी दिया तो भी चलेगा। बारिश के टाइम इसे थोड़ा बचाना होता है, क्योंकि बारिश में ये बहुत जल्दी ख़राब होता है। तो बारिश का पानी तो आप दे दें इसे एक दो बार, लेकिन बहुत ज़्यादा बारिश में इसे ये plant को नहीं रखें। तो इस तरह से पानी का मैनेजमेंट आप अच्छे से करेंगे, अच्छे से मिट्टी में नमी हमेशा होंगी तो plant खुश होगा, अच्छे से चलेगा। और कोई भी कीड़ों का अटैक आज तक हमने इस पे देखा नहीं है, ना मिलीबग लगी है, ना कुछ भी ऐसा कोई प्रॉब्लम आया है। कीड़ों का अटैक तो ना के बराबर होता है इस पे। तो भी सेफ्टी के लिए हर पंद्रह दिन में, महीने में एक बार नीम ऑयल का स्प्रे करें। समर में आप अच्छे से शॉवरिंग करें, जब भी पानी देते हो तो पाइप से शॉवरिंग भी आप कर सकते हो।
शावरिंग करते हो तो धूल मिट्टी जो भी plant पे बैठती है उससे सब जो कीड़े वगैरह है, धूल मिट्टी है तो निकल जाती है, तो हमेशा शावरिंग करते रहें। फ्लावरिंग जब हो तब ना करें, जब इसमें फ्लावर नहीं रहते हैं, पूरा ग्रीन plant रहता है तब बात कर रहे हैं, तब इस पर शावरिंग कर सकते हो, पानी का, नॉर्मल पानी का शावर कर सकते हो। अभी बात कर लेते हैं इसे कंपोस्ट की। वैसे इसे बहुत ज़्यादा कंपोस्ट की ज़रूरत नहीं होती है। दो तीन महीने में एक बार गोबर के खाद का लिक्विड या वर्मी कंपोस्ट का लिक्विड भी दे दिया तो इसे पर्याप्त है। लेकिन जैसा ही विंटर आता है, सितंबर अक्टूबर में, ये फ्लावरिंग plant है तो इसे पोटैश की भी ज़रूरत होती है, तो कोई भी पोटेशियम युक्त खाद इसे देना चाहिए, जिसमें जो खाद में भरपूर मात्रा में पोटेशियम होता है। वैसे एक या दो बार आप इसे दे सकते हो। केले के छिलके का लिक्विड दे सकते हो या सरसों के खली का भी आप लिक्विड दे सकते हो। इतना इसे पर्याप्त है तो ये अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। ज़्यादा इसे खाद नहीं देना चाहिए और ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं है। अभी बात कर लेते हैं जब भी इसे रिपोर्ट करना है तो सॉइल मिक्सचर कैसे देना चाहिए। देखिए ये plant थोड़ा इसकी स्टेम वगैरह नाजुक होती है और थोड़ा सेंसिटिव भी होता है ये plant, तो भुरभुरी मिट्टी रहे तो बहुत ही अच्छे से ये चलता है। तो भुरभुरी मिट्टी आप बनाएं जब भी रिपोर्ट करें या plant को नया पॉट दे तो 40 परसेंट मिट्टी, 20 परसेंट खाद और 20 परसेंट राइस हस्क ऐसा मिलाइए। बहुत ज़्यादा खाद मत मिलाइए, ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं होती रिपोर्टिंग करते वक्त। चिकनी मिट्टी है तो उसमें राइस हस्क मिलाइए, कोकोपीट भी आप मिला सकते हो या रेत भी मिला सकते हो। इस तरह से वेल ड्रेन मिट्टी आप बनाएं। बहुत ज़्यादा बड़े पॉट की इसे ज़रूरत नहीं होती है तो हमेशा पहले आप इसे छोटा ही पॉट दें। देखिए ये तीन साल से एक ही पॉट में है, दस इंच का ये पॉट है तो अभी एक दो साल और चलेगा ये। ज़्यादा इसे बार बार रिपोर्ट भी नहीं करना पड़ता है। इस तरह से ज़्यादा कुछ care तो नहीं है, बस इसे हमेशा इसके मिट्टी में नमी रखें, इतना ख्याल रखेंगे तो ये plant चलते रहेगा। इसके फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद एक कोने में भी ये पड़ा रहे तो खुश रहता है, अच्छे से चलता है। बस पानी एक बार आप दे दें और समर में दो बार पानी दे दे तो अच्छा चलता है ये plant. और आपको ऐसा लगता है कि इसके फ्लावर्स बहुत दिनों तक टिके रहे, अच्छे से चले, तो फ्लावर खिलने के बाद अच्छे से रोशनीदार जगह में रखें। सनलाइट इस पे पड़ेंगी तो बहुत जल्दी इसके फ्लावर्स सूख जाएंगे, क्योंकि इसके फ्लावर्स भी बहुत नाजुक होते हैं। फ्लावर्स खिलने के बाद छायादार जगह में आप रखेंगे, ब्राइट लाइट में रखेंगे तो अच्छे से ये चलेगा।
और उसके फ्लावर की लाइफ भी लॉन्ग लास्टिंग होंगी। तो इस तरह से बहुत ज़्यादा care तो नहीं, छोटी छोटी टिप्स थी जो हम भी इसके ऊपर आजमाते हैं, इसकी care करते हैं, वही आपको बताया है। तो ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो आप एक लाइक ज़रूर करें। बहुत कम वीडियो हम अपलोड कर पा रहे हैं, ज़्यादा टाइम नहीं मिल रहा है वीडियो बनाने के लिए। कोशिश तो करते हैं लेकिन पूरा दिन गार्डन का काम और घर का काम करने में ही निकल जाता है, तो वीडियो नहीं बना पा रहे हैं। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye.